Guys Realme 12 Pro Plus versus Motorola Edge 50 Pro, यहाँ पर मैं दोनों फ़ोन का करने वाला हूँ Camera test, डे लाइट में, लो लाइट में, नॉर्मल, portrait, सेल्फी, फोटोग्राफी, क्योंकि दोनों ही फ़ोन का प्राइस ऑलमोस्ट सिमिलर है थर्टी थाउजेंड। बट देखते हैं कि दोनों ही के अंदर मिलता है आपको टेलीफोटो कैमरा। पिक्चर क्वालिटी जो है ना दोनों ही फ़ोन में से किसकी बेटर निकल के आती है। यहाँ मिलता है आपको one twenty x zoom Realme के अंदर में, और यहाँ मिलता है आपको only thirty x. But according to price दोनों ही फ़ोन जो है यहाँ पर अच्छे निकल के आते हैं। देखते हैं कि कैमरा क्वालिटी किसकी बेटर निकल के आती है। तो फटाफट से ठोकना आप एक लाइक बटन और सब्सक्राइब फटाफट से कर देना। गाइस दोनों ही फ़ोन में जो मेन वाला कैमरा है वो आपको मिलता है 50 मेगापिक्सल का, और 10 मेगापिक्सल का मिलता है मोटोरोला के अंदर में टेलीफोटो कैमरा, और यहाँ मिलता है आपको रियलमी के अंदर में 64 मेगापिक्सल का और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, और अल्ट्रा वाइड यहाँ ऐड किया है मोटोरोला के अंदर में 13 मेगापिक्सल का। पर देखते हैं कि पिक्चर किसकी बेटर निकल के आती है। अब प्राइमरी कैमरा में यहाँ पर देखो ना दोनों ही फ़ोन की कलर तो अच्छी निकल के आई, लेकिन मोटोरोला में कलर थोड़ा सा यहाँ पर बूस्ट करता है। रियलमी थोड़े से close to natural colour capture कर लेता है, लेकिन कलर आई प्लीजिंग निकल के डे लाइट में यहाँ पर कोई ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। अब यहाँ पर देखो स्लाइटली दोनों ही फ़ोन की कलर एक्यूरेसी बेटर है, लेकिन मोटोरोला थोड़ा सा यहाँ पर एक्सपोजर को बैलेंस रखा है, थोड़ा सा बेटर कैप्चर कर लेता है। बाय the way इतना कुछ ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलता है, पिक्चर दोनों ही फ़ोन की ऑलमोस्ट सिमिलर निकल के आई है। अब यहाँ पे देखो थोड़ा सा आपको कलर कॉन्ट्रास्ट का देखेगा डिफरेंस, मोटोरोला में ये वाला जो ग्रीन कलर एक्चुअल थोड़ा सा यहाँ पर बूस्ट किया है, और जो एक्सपोजर है उसको भी थोड़ा सा यहाँ पर बूस्ट किया, जो रोड है थोड़ा सा ओवर एक्सपोज हो रहा है, बट ज़्यादा कुछ डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, पिक्चर ऑलमोस्ट सिमिलर निकल के आई है। अब मैक्रो शॉट की बात करें, ये पिक्चर मैंने क्लिक किया टेलीफोटो कैमरा से, तो जो एक्चुअल जो मेन सब्जेक्ट का कलर है आपको दोनों फ़ोन ने तो कैप्चर नहीं किया, दोनों फ़ोन थोड़ा थोड़ा बूस्ट करता है, लेकिन दोनों फ़ोन के मैक्रो थोड़ा अच्छे निकल के आती है। लेकिन यहाँ पर देखो मुझे थोड़ा थोड़ा यहाँ पर ना कलर एक्यूरेसी जो है थोड़ा सा मोटोरोला का बेटर लगा, खासकर मेन वाले सब्जेक्ट का। यहाँ पर भी देखोगे अगेन एक्चुअल जो एलो व्हील का जो कलर है आपको दोनों फ़ोन ने तो कैप्चर नहीं किया, बट यहाँ पर मोटोरोला में थोड़ी सी ओवर कॉन्ट्रास्ट पिक्चर निकल के आती है, इसके साथ आपको जो बैकग्राउंड है जो मेन सब्जेक्ट थोड़ा सा यहाँ पर अंडरस्पोज निकल के आता है, लेकिन दोनों फ़ोन को थोड़ी सी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है यहाँ पर। अब यहाँ पर देखो अगेन ये वाला पिक्चर मैंने क्लिक किया प्राइमरी कैमरा से, तो अगेन यहाँ पर रियलमी की कलर कॉन्ट्रास्ट थोड़ी बेटर कैप्चर कर लेता है, स्किन टोन थोड़े यहाँ पर नेचुरल निकल के आती है, तो मोटोरोला को थोड़ी सी इंप्रूवमेंट की जरूरत है कलर कॉन्ट्रास्ट में, खासकर मेन वाले सेंसर में। अब यहाँ पे देखोगे अगेन जो मेरा जो ड्रेस है ना यहाँ पर ये देखो ओवर एक्सपोज निकल के आया Realme 12 pro plus के अंदर में, तो यहाँ पर जो एक्चुअल फेस का जो कलर स्किन टोन है रियलमी तो मैनेज किया, लेकिन एक्सपोजर का थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है। तो अभी भी थोड़ी सी दोनों ही फोन में इंप्रूवमेंट की जरूरत है यहाँ पर कलर कॉन्ट्रास्ट का। अब अल्ट्रा वाइड में यहाँ पर थोड़ा देखिएगा आपको डिफरेंस, जो मोटोरोला की पिक्चर थोड़ी बेटर निकल के एक्सपोजर थोड़ा बेटर मेंटेन कर लेता है, कॉन्ट्रास्ट ओवर देखने को लग रहा है Realme 12 pro plus के अंदर में। जूम करने के बाद देखो स्लाइटली ये वाला जो पार्ट है ना बेटर एक्सपोज आया मोटोरोला के अंदर में, और कलर भी यहाँ पर थोड़े से नेचुरल कैप्चर कर लेता है। रियलमी के अंदर में ये वाला कलर थोड़ा सा यहाँ पर ओवर सैचुरेटेड देखने को लगा है, पिक्चर अंडर एक्सपोज भी निकल के आई है। और यहाँ पर भी देखोगे अगेन ओवर कॉन्ट्रास्ट पिक्चर क्लिक किया रियलमी ने, जिसकी वजह से आपको ये वाला जो पार्ट है रोड जो है दोनों यहाँ पर अंडर एक्सपोज निकल के आए। तो जो ultra wide sensor thirteen megapixel का मोटोरोला फार बेटर यहाँ पर निकल के आया था, इंप्रूवमेंट थोड़ा इस पर लेकर के अल्ट्रा वाइड के अंदर में। यहाँ पर भी देखोगे अगेन बहुत सारा जो पार्ट है एक्सपोजर को बेटर मेंटेन किया मोटोरोला ने, खासकर ये वाला जो पार्ट है।
कलर को थोड़ा थोड़ा बूस्ट किया दोनों फ़ोन ने। एक्चुअल जो रेड कलर दोनों फ़ोन ने तो मैनेज नहीं किया, लेकिन रियलमी बहुत से जगह पे कलर को अच्छे से मैनेज किया। खासकर देखो यहाँ पर देखो ये वाला जो पूरा का पूरा एरिया है उसको Motorola ने एक्सपोजर को वेल मेंटेन रखा है, एक्सपोजर को यहाँ पर अच्छे से मैनेज कर लेता है। रियलमी थोड़ा सा यहाँ पर स्ट्रगल करता है। अब यहाँ पर देखो ये वाला जो एक्चुअल ग्रीन कलर है रियलमी ने मैनेज किया, कलर थोड़े से यहाँ पर आर्टिफिशियल टाइप का देखने को लग रहे हैं Motorola के अंदर में। और ये वाला जो रेड कलर इसको भी थोड़ा सा यहाँ पर किया बूस्ट, ओवर सेचुरेट कर दिया है। तो कलर कॉन्ट्रास्ट का थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है। डिटेल जो है दोनों फोन में वेल मेंटेन्ड है, लेकिन यहाँ पर जो है कलर थोड़े से बेटर कैप्चर कर लेता है Realme 12 pro plus, Motorola थोड़े से यहाँ पर कलर को बूस्ट करता है। अब ये पिक्चर मैंने क्लिक किया थर्टी एक्स पे, तो यहाँ पर स्लाइटली जो डिटेल थोड़ी बेटर कैप्चर कर लेता है Realme 12 pro plus। इसमें मिलता है आपको सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का पेरिस्कोप सेंसर। Motorola जाएगा अप टू थर्टी एक्स तक, लेकिन Realme जाएगा अप टू वन ट्वेंटी x तक। बट थर्टी एक्स तक उतने बेटर पिक्चर निकल के नहीं आती Motorola के अंदर में, Realme थोड़ा बेटर है। तो ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ दोनों फ़ोन के फ्रंट कैमरा से ten eighty thirty F P S पे। Motorola के अंदर मिल जाएगा आपको ten eighty sixty F P S का ऑप्शन, बट Realme के अंदर मिलेगा आपको ओनली थर्टी एफ पी एस का, चाहे वो फोर के हो या फिर टेन एटी के ऊपर हो। बट यहाँ पर मुझे ना वीडियो क्वालिटी ना थोड़े मुझे Motorola के बेटर लग रही है और एक्सपोजर को थोड़ा मेंटेन कर लेता है। स्किन टोन भी थोड़े यहाँ पर मुझे नेचुरल देखने को लग रही है। और Realme के अंदर में ना थोड़ा सा यहाँ पर फेस जो है थोड़ा सा मुझे यहाँ पर बूस्ट कर रहा है, और हालांकि लेकिन कलर जो है थोड़े बेटर कैप्चर कर लेता है दोनों ही phone. According to price condition मुझे यहाँ पर दोनों ही फ़ोन की वीडियो थोड़ी बेटर देखने को लगी है, लेकिन स्टेबिलाईजेशन जो है ना मुझे स्लाइटली यहाँ पर जो है थोड़ा बेटर देखने को लगा है Motorola का। ओके, अपोजिट सनलाइट में एक बार यहाँ पर देखो, सनलाइट बिल्कुल पीछे है, तो यहाँ पर भी यहाँ मुझे थोड़ा सा यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट जो है थोड़ा बेटर देखने को लगा है Motorola के अंदर में। अब सेल्फी की यहाँ बात करेंगे तो बैकग्राउंड में जो एक्सपोजर को थोड़ा सा यहाँ पर ओवर एक्सपोज किया Realme की ने, थोड़ा थोड़ा यहाँ पर देखने को मिलता है ओवर वाइटनिंग Realme के बैकग्राउंड में। स्किन टोन का थोड़ा थोड़ा यहाँ पर डिफरेंस है, दोनों ही फोन के स्किन टोन यहाँ पर थोड़ा सा मुझे बेटर निकल के है। अब यहाँ पे देखो अगेन स्किन टोन जो है थोड़ा सा बूस्ट करता है Realme 12 Pro Plus, Motorola थोड़े से स्किन टोन बेटर कैप्चर कर लेता है। और बैकग्राउंड में जो कलर है आपको दोनों फ़ोन की तो यहाँ पर थोड़ी नेचुरल देखने को लगी है। यहाँ पे भी देखो अगेन पोर्ट्रेट शॉट में स्लाइटली जो बेटर पिक्चर निकल के Motorola के अंदर में, क्योंकि बैकग्राउंड यहाँ पर बहुत ज़्यादा ओवर एक्सपोज हो रहा है Realme के अंदर में, और स्किन टोन भी यहाँ पर थोड़े से यहाँ पर ब्यूटीफाइड करता है Realme 12 Pro Plus। Motorola थोड़े से यहाँ पर क्लोज टू नेचुरल की पिक्चर क्लिक कर लेता है, थोड़े से बेटर स्किन टोन कैप्चर कर लेता है। अब यहाँ पे देखो Motorola की पिक्चर थोड़ी यहाँ पर नेचुरल निकल के फोरग्राउंड बैकग्राउंड दोनों यहाँ पर Realme थोड़ा सा बूस्ट करता है, स्किन टोन को थोड़ा सा ब्यूटीफाइड करता है, और बैकग्राउंड के कलर भी यहाँ पर थोड़े से ओवर सेचुरेट निकल के आए। तो स्लाइटली यहाँ पर जो है मुझे थोड़ा बेटर देखने को लगा सेल्फी Motorola Edge 50 Pro का इस प्राइस के अंदर में। जूम करने के बाद देखो डिटेल्स दोनों फ़ोन में बेटर मेंटेन्ड है, सिर्फ आपको स्किन टोन का फर्क दिखेगा, कलर कॉन्ट्रास्ट का फर्क दिखेगा। तो यहाँ पर जो एज रिडक्शन दोनों फ़ोन का बेटर कैप्चर कर लेता है। बोके इफेक्ट जो है ना यहाँ पर थोड़े से मुझे बेटर लगा Motorola edge 50 pro के अंदर में, लेकिन स्किन टोन जो यहाँ पर देखो ये वाला जो आइज़ है ना थोड़े से बेटर कैप्चर कर लेता है। फेस पे डिटेल्स दोनों फ़ोन में अच्छे कैप्चर कर लेता है, लेकिन अगेन यहाँ पर स्किन टोन थोड़ा सा यहाँ पर नेचुरल निकल के है Motorola edge 50 pro का। तो सेल्फी मुझे यहाँ पर बेटर देखने को लगी है Motorola की, खासकर इंप्रूवमेंट लेके आया इस बार।
अब यहाँ पे देखो अगेन बैकग्राउंड फोरग्राउंड दोनों ओवर एक्सपोज हो रहे हैं Realme 12 Pro Plus के अंदर में, और स्किन टोन भी नेचुरल देखने को नहीं लगे, थोड़े से यहाँ पर बूस्टेड थोड़ा आर्टिफिशियल टाइप का देखने को लगे। वहीं Motorola थोड़े से बेटर पिक्चर कैप्चर कर लेता है डे लाइट के अंदर में, अपोजिट सनलाइट में। यहाँ पे भी देखोगे अगेन जो बैकग्राउंड है थोड़ा सा यहाँ पर ओवर एक्सपोज निकल के है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा मुझे बेटर लगा है Realme 12 Pro Plus as compare to Motorola। अब सेल्फी ना अकॉर्डिंग टू प्राइस दोनों फ़ोन की अच्छी है, लेकिन as compare to Motorola, as compare to both of this phone यहाँ पर Motorola थोड़ा बेटर लेकर के निकल के आता है। स्किन टोन थोड़ा सा देखने को मिलता है डिफरेंस, थोड़ा सा रेड टोन देखने को लगा Realme के अंदर में, वहीं Motorola थोड़ा बेटर कैप्चर कर लेता है, खासकर लिप्स के कलर यहाँ पर देखोगे अगेन। तो यहाँ पर थोड़े सी इंप्रूवमेंट की जरूरत है Realme 12 Pro Plus को सेम प्राइस के अंदर में। तो ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ दोनों फ़ोन के रियर कैमरा से ट्वेंटी सिक्सटी एफ पे, और साउंड भी इसी फ़ोन के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रही है। Motorola के अंदर में थोड़ा यहाँ पर मुझे जिटरिंग फील हो रहा है, और हालांकि Realme थोड़ा स्टेबल रिकॉर्ड कर लेता है। तो अभी न्यू लॉन्च फ़ोन है Motorola, काफ़ी सारे यहाँ पर अभी अपडेट आने बाकी है, काफ़ी सारे बग्स देखने को मिलते हैं कैमरा के अंदर में। लेकिन ऑटो फोकस जो है ना यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का थोड़ा मुझे फास्ट लगा है, और सन जो है बिल्कुल यहाँ पर मेरे पीछे है, तो दोनों ही फ़ोन अच्छे कलर कैप्चर कर लेता है। ओके, और स्टेबलाइजेशन मुझे दोनों ही फ़ोन का थोड़ा बेटर लगा। एक बार मैं बात करता हूँ ह्यूमन सब्जेक्ट की। तो फेस पे जो डिटेल्स है ना आपको Realme थोड़ा बेटर कैप्चर कर लेता है यहाँ पर देखो, और फोकस भी यहाँ पर थोड़ा सा फास्ट है दोनों फ़ोन का। But according to price condition दोनों फ़ोन ने काफ़ी अच्छा यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, लेकिन अभी देखते हैं कि थोड़ा सा यहाँ पर अपडेट आने के बाद से Motorola में क्या फ़र्क देखने को मिलता है। काफ़ी सारे बग्स भी यहाँ पर नोटिस किए मैंने कैमरा में Motorola edge 50 pro के अंदर में। अभी बच्चे मैंने क्लिक किया दोनों फ़ोन के टेलीफोटो कैमरा से, तो यहाँ पर देखो ये वाला जो व्हाइट कलर है ना Realme के अंदर में थोड़ा सा यहाँ पर ओवर एक्सपोज निकल के है। बैकग्राउंड में दोनों फ़ोन के कलर तो यहाँ पर थोड़े से सिमिलर देखने को लगे हैं, स्किन टोन भी ऑलमोस्ट लगा है सिमिलर देखने को, लेकिन बैकग्राउंड में जो बोके इफेक्ट है Motorola ने बेटर कैप्चर किया है यहाँ पर। अब यहाँ पर देखो अगेन दोनों फ़ोन की डिफरेंस थोड़ी देखने को लगी है, स्लाइटली जो बैकग्राउंड है एंड फोरग्राउंड है थोड़ा सा आपको देखने को मिलेगा डिफरेंस दोनों ही। Realme की पिक्चर थोड़ी ओवर कॉन्ट्रास्ट निकल के है, Motorola थोड़ा सा यहाँ पर अंडरस्पोज पिक्चर निकल के आया है, खासकर मेन वाला सब्जेक्ट। बैकग्राउंड को अच्छे से मेंटेन किया दोनों ही फ़ोन ने। यहाँ पर देखो अगेन बैकग्राउंड डेप्थ भी बेटर कैप्चर कर लेता है Motorola, लेकिन बैकग्राउंड में जो कलर है ग्रीन टोन उसको Realme ने अच्छे से कैप्चर किया। तो यहाँ पर दोनों फ़ोन में थोड़ा थोड़ा आपको मिलेगा डिफरेंस। डिटेल्स जो है दोनों फ़ोन में बेटर कैप्चर किया दोनों फ़ोन ने। स्लाइटली जूम करने के बाद देखो फेस पे जो एज रिएक्शन है Realme का थोड़ा बेटर है, तो एज रिएक्शन Motorola थोड़ा यहाँ पर स्ट्रगल करता है, इसको अपडेट देकर फिक्स करने की ज़रूरत है। कलर कॉन्ट्रास्ट जो है दोनों फ़ोन का थोड़ा डिफरेंस है, कलर थोड़े से बेटर कैप्चर कर लेता है स्किन के Realme 12 Pro Plus, लेकिन Motorola का आपका अपना चॉइस है। अब यहाँ पर देखो अगेन जो एज रिएक्शन है और जो खासकर फेस पे जो डिटेल्स है मोटोरोला बेटर कैप्चर कर लेता है, रियलमी थोड़ा सा डिटेल को मिस कर देता है फेस के ऊपर में। अब यहाँ पर देखो अगेन डिटेल्स जो है थोड़ी बेटर कैप्चर किया मोटोरोला, हालांकि इसके अंदर में आपको मिलता है ओनली 10 मेगापिक्सल का telephoto camera, but still details थोड़ी बेटर कैप्चर कर लेता है as compare to Realme 12 pro plus. Low light की यहाँ बात करेंगे, आप देखो यहाँ पर मैंने नाइट मोड ऑन कर दिया था तो स्लाइटली जो पिक्चर जो है थोड़ी थोड़ी यहाँ पर एक्सपोजर को बेटर कैप्चर किया रियलमी, लेकिन कहीं कहीं पे ना ओवर एक्सपोज कलर निकल के आए हैं Realme 12 pro plus के अंदर में। वही मोटोरोला थोड़ा सा बैलेंस पिक्चर क्लिक कर लेता है। अब यहाँ पर देखो जूम करने के बाद ये वाला पार्ट ओवर एक्सपोज हो रहा है Realme 12 pro plus के अंदर में। यहाँ पर मोटोरोला ने अच्छे से बैलेंस किया एक्सपोजर को और कलर टोनिंग भी बेटर मेंटेन कर लिया मोटोरोला। कलर थोड़े थोड़े यहाँ पर मुझे ओवर सैचुरेट लगे मोटोरोला के, खासकर देखोगे ये वाला जो येलो कलर है ये वाला। अब यहाँ पर भी देखो ये वाला पार्ट भी बेटर एक्सपोज है मोटोरोला के अंदर में, लेकिन रियलमी के अंदर में थोड़ा सा ये वाला पार्ट ओवर एक्सपोज निकल के आया है। तो रियलमी को थोड़ा सा बैलेंस करने में स्ट्रगल करता है एक्सपोजर को। अब यहाँ पर देखो जूम करने के बाद स्लाइटली डिटेल जो है बेटर कैप्चर किया है Motorola edge 50 pro और कलर कॉन्ट्रास्ट भी बेटर कैप्चर कर लेता है। थोड़ा यहाँ पर ओवर एक्सपोज कर देता है Realme 12 pro plus, खासकर लो लाइट के अंदर में नाइट मोड ऑन करने के बाद। अब यहाँ पर देखो स्लाइटली जो मेन वाला सब्जेक्ट है ओवर एक्सपोज आया है Realme 12 pro plus के अंदर में। मोटोरोला ने काफ़ी बैलेंस एक्सपोजर कैप्चर किया है, ना ही ओवर एक्सपोज हो रहा है ना ही अंडर एक्सपोज निकल के आया पिक्चर। तो एक्सपोजर को अच्छे से बैलेंस कर लेता है लो लाइट में नाइट विजन ऑन करने के बाद Motorola edge 50 pro। अब यहाँ पर देखो आगे नाइट विजन ऑन है तो ऊपर जो है ये वाले पार्ट में जो है मैंने नोटिस किया फेलियर्स, हालांकि मोटोरोला ने अच्छे से बैलेंस किया है। तो ओवर एक्सपोज बहुत सारा पार्ट, खासकर ये वाला पार्ट भी थोड़ा रियलमी के अंदर में ओवर एक्सपोज हो रहे हैं। तो मोटोरोला अगेन यहाँ पर कलर को लाइट को अच्छे से बैलेंस कर लेता है और डिटेल भी थोड़ी बेटर कैप्चर कर लेता है। जूम करने के बाद देखो स्लाइटली ये वाला जो पार्ट है डिटेल्स थोड़ी सी बेटर कैप्चर किया मोटोरोला, थोड़े से कॉन्ट्रास्ट बेटर कैप्चर कर लेता है, जिसकी वजह से आपको जो शार्पनिंग है थोड़ा बेटर निकल के यहाँ पर आ जाता है लो लाइट में नाइट विजन ऑन करने के बाद। तो रियलमी को थोड़ा सा इंप्रूवमेंट की जरूरत है एज कंपेयर टू मोटोरोला। अब यहाँ पे देखो नाइट मोड मैंने ऑन कर दिया तो स्लाइटली मोटोरोला की जो पिक्चर है वेल एक्सपोज निकल के आई है, खासकर ये वाला पार्ट देखोगे टेरेस का, इसको एक्सपोजर को वेल मेंटेन रखा है। और यहाँ पर ये वाला पार्ट हो इसको भी अच्छे से यहाँ पर बेटर एक्सपोज किया Motorola edge 50 pro। तो नाइट मोड जो है मुझे थोड़ा बेटर लगा मोटोरोला का। अब जूम करने के बाद देखो स्लाइटली ये वाला पार्ट बेटर एक्सपोज निकल के आया मोटोरोला के अंदर में। डिटेल्स दोनों फ़ोन में इनफ है, डिटेल्स यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं है। थोड़ा सा एक्सपोजर को बेटर मेंटेन किया Motorola edge 50 pro। तो लो लाइट में रियर कैमरा थोड़ा सा यहाँ पर मुझे बेटर लगा एज कंपेयर टू रियलमी। अब ये पिक्चर मैंने क्लिक किया Front Camera से फ्लैश लाइट ऑन करके, क्योंकि आपको मोटोरोला के Front Camera में नाइट विजन का ऑप्शन नहीं है तो नाइट मोड यहाँ से नहीं मिलता मोटोरोला के अंदर में। स्लाइटली दोनों फ़ोन के पिक्चर बेटर निकल के आए, बैकग्राउंड एंड फोरग्राउंड यहाँ पर दोनों बेटर है, लेकिन कलर थोड़ा सेचुरेट किया है मोटोरोला। अब यहाँ पे देखो अगेन दोनों फ़ोन से मैंने पिक्चर क्लिक किया, लेकिन मोटोरोला में जो है मेरा जो एक्चुअल ड्रेस है ना उसका व्हाइट कलर को थोड़ा सा यहाँ पर ओवर एक्सपोज कर रहा है। स्किन टोन दोनों फ़ोन में नेचुरल निकल के है, एक्सपोजर को बेटर मेंटेन किया रियलमी, खासकर मेन वाले सब्जेक्ट का यहाँ पर। अब देखो पोर्ट्रेट शॉट में दोनों फ़ोन की अच्छी निकल के है पिक्चर, लेकिन अगेन यहाँ पर ये वाला पार्ट थोड़ा सा यहाँ पर ओवर एक्सपोज हुआ है मोटोरोला के अंदर व्हाइट वाला कलर।
लेकिन depth of field better capture किया दोनों ही फ़ोन। और यहाँ पर देखो जूम करने के बाद आपको दिखेगा डिफरेंस, जो एज डिटेक्शन है यहाँ पर Motorola का थोड़ा बेटर है, जो मेरे ईयर है उसको ब्लर कर दिया Realme ने बैकग्राउंड के साथ में, और डिटेल्स भी दोनों ही फ़ोन में अच्छे कैप्चर कर लेता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा मुझे बेटर लगा पोर्ट्रेट शॉट में, लो लाइट में Motorola edge 50 pro front camera में। अगर इसके Front Camera में नाइट मोड होता तो और भी बेटर निकल के आती। तो गाइस अब मैं शेयर करता हूँ रिव्यू। तो रियर कैमरा के जो फोटोज़ है एंड जो वीडियोज़ है उसमें दोनों ही फ़ोन ऑलमोस्ट सिमिलर है, पोर्ट्रेट शॉट में भी सिमिलर है, लेकिन Front Camera के फोटोज़ और वीडियोज़ में Motorola edge 50 pro थोड़ा फार बेटर निकल के आता है Realme 12 pro plus से, और अल्ट्रा वाइड में बेटर निकल के आता है Motorola, और लो लाइट भी यहाँ पर बेटर कैप्चर कर लेता है Motorola। तो ओवरऑल जो प्राइसिंग के अकॉर्डिंग देखें तो मुझे यहाँ पर Motorola थोड़ा बेटर लगा है, लेकिन थोड़ा थोड़ा अभी इंप्रूवमेंट की जरूरत है Motorola के अंदर में, और यूआई थोड़ा बेटर यहाँ पर मुझे लगा है। Realme के यूआई में थोड़ा प्रॉब्लम से कभी कभी यहाँ पर अनबैलेंस अनस्टेबल पिक्चर क्लिक करता है, थोड़ा लैग थोड़ा जिटरिंग भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर करता है। तो according to price condition Motorola थोड़ा मुझे यहाँ पर बेटर देखने को लगा, लेकिन इसके रियर कैमरा में बोके वीडियो का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता, और अलग से यहाँ पर मैक्रो मोड भी दिया गया है। तो Motorola में बोके वीडियो का ऑप्शन होना चाहिए था, लेकिन वो वाला नहीं है, लेकिन सुपर मैक्रो का ऑप्शन है। इसके अल्ट्रा सेंसर से आप क्लिक करते हो सुपर मैक्रो वाला ऑप्शन। लेकिन पोर्ट्रेट शॉट में आपको मिलेगा अलग अलग मोड, जैसे यहाँ पर मिल जाएगा thirty five M M, eighty five M M, fifty M का मिल जाएगा आपको अलग से लेंस। तो मुझे थोड़ा बेटर लगा है Realme के अकॉर्डिंग। और कल वीडियो आएगी वी थर्टी प्रो के साथ में, तो तब तक के लिए टेक केयर गाइस। फटाफट ठोकना एक लाइक बटन बहुत हार्ड वर्क के लिए, और सब्सक्राइब फटाफट से कर देना। Thank you so much guys, take care.